गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक ज्ञानोदय भाग एक के पाठ अठारह दहाड़ प्रतियोगिता का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ बड़ी ही रोचक कहानी पर आधारित है। प्रस्तुत कहानी हमें कभी भी घमंड न करने की शिक्षा देती है। प्यारे बच्चों, प्रतियोगिता किसे कहते हैं? प्रतियोगिता का अर्थ है दो या दो से अधिक लोगों के बीच में किसी भी क्षेत्र में, चाहे खेल का क्षेत्र हो, पढ़ाई का क्षेत्र हो, आदि में सबसे श्रेष्ठ को, यानी इन क्षेत्रों में कौन सबसे अच्छा है को लेकर जब हमको कंपटीशन या प्रतियोगिता रखते हैं, उसे ही प्रतियोगिता कहते हैं। प्रस्तुत पाठ में भी तीन शेर आपस में बात कर रहे हैं। पता है, शेर राजा ने दहाड़ प्रतियोगिता आयोजित की है, विजेता को इनाम दिया जाएगा। प्यारे बच्चों, दहाड़ का अर्थ है शेर के द्वारा निकाली जाने वाली जोर की आवाज़। इसलिए जंगल के राजा शेर ने जंगल में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया ताकि वह यह पता लगा सके कि कौन सा शेर सबसे तेज आवाज़ में दहाड़ता है। तभी बिक्कू बोला, हा हा हा, प्रतियोगिता की क्या ज़रूरत है, वह इनाम तो मैं ही जीतूंगा। बिक्कू ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वह बड़ा ही घमंडी था। वह हमेशा हर काम में अपने आप को दूसरों से अच्छा मानता था। इसलिए जब उसने प्रतियोगिता के बारे में सुना तो उसने बड़े ही घमंड में कहा कि यह प्रतियोगिता मैं ही जीतूंगा। तभी दूसरा जो शेर था वह बिक्कू की बात सुनता है और विचार करता है कि बिक्कू बहुत घमंडी है, इसलिए मैं इसका घमंड तो तोड़ूंगा।
यानी इसे सही रास्ते पर लेकर आऊँगा ताकि यह दोबारा घमंड ना करे। इसलिए वह शेर बिक्कू को सलाह देता है कि बिक्कू, तुम दहाड़ का अभ्यास करते रहो, प्रतियोगिता को तो तुम ही जीतोगे। और बिक्कू उसकी बात पर विचार किए बिना मान लेता है और रात भर दहाड़ मारता रहा। ऐसी बात है तो ठीक है। प्रतियोगिता के दिन बिक्कू का नाम पुकारा जाता है दहाड़ने के लिए, परंतु उसकी आवाज़ नहीं निकली। बताओ बच्चों, बिक्कू शेर की आवाज़ क्यों नहीं निकली? क्योंकि रात भर दहाड़ने के कारण उसके साथ ऐसा हुआ। जब हम भी ज़्यादा बोलते हैं या ज़्यादा तेज़ आवाज़ में चिल्लाते हैं बार बार, तो हमारे साथ भी कभी-कभी ऐसा होता है। इस कारण बिक्कू ने भी ज़्यादा दहाड़ने का अभ्यास कर लिया, जिससे उसकी आवाज़ नहीं निकल रही थी। इस प्रकार बिक्कू यह प्रतियोगिता हार जाता है। तभी बिक्कू के प्रतियोगिता हारने पर दूसरे से ही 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 बिक्कू ने रात भर अभ्यास किया, अब उसकी आवाज़ निकलनी बंद हो गई। यानी कि उसके दोस्त भी बड़े खुश होते हैं, क्योंकि वो भी यही चाहते हैं कि बिक्कू घमंड करना छोड़ दें। बिक्कू भी उस दिन से घमंड करना छोड़ देता है। बिक्कू क्या करता है? उस दिन से घमंड करना छोड़ देता है, क्योंकि बिक्कू शेर यह समझ जाता है कि अगर वो घमंड नहीं करता तो वह यह प्रतियोगिता जीत सकता था। इसलिए प्यारे बच्चों, हमें कभी भी अपनी पढ़ाई, ताकत या किसी भी अन्य वस्तु का घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंड करने वाले को कभी भी जीवन में सफलता प्राप्त नहीं होती है।